हलो इस्टूटेंट राइट नाव बेटा वे अग्वाइट नियू कोश्चन ओविएसली इन पैरमेट्रिक फॉर्म इसके पहले भी हम लोगो ने पैरमेट्रिक फॉर्म किया था उसी के ओपर हम लोग आ रहे है बेटा तो देखें बेटा हमारे पास जो कोश्चन है देखते हैं उसका भी प्रेजेंटेशन हम लोग लेते है अभी देखते हैं भी आपके लिए सॉल्फ करके हमने रखा है बेटा एकस इकवरस तो ए विदिन ब्रैकेट टी प्लस वन बाइट अब क्या करेंगे एकस इस दो फॉंक्शन आफ टी तो डिफ्रेंसियेद विट रिस्पेक्ट तो टी तो टी एकस बाइट हमारे पास आगया यह एकस तो टी क यह लख लखे गी तो क्या होगया बेटा हमारा इस विदिन ब्रैकेट वन माइनस वन बाइट फॉर अब यह माइनस यह यह वाले को देखिए तो टी का तो टी का तो टी का तो टी का तो लीए के लिए पेटा हम जिएगर एट Records 2 दोनों को हम normally upon कर देंगे अगर upon कर देंगे तो आप लेखिए ए तो मेरा cancel हो गया बिटा और बाकी LCM लेकर शोट आउट होके T2 प्लस 1 अपॉन T2 माइनस 1 आगया, clear है अब चुकि हमें आपको proof करना है अगर हमको खाली find dy by dx रहता तो यहां पर हम stop हो जाते है तो proof करना क्या है हमें? dy by dx equals to x by y हमको proof करना है तो इसके लिए क्या करेंगे बिटा हमने x by y को ले लिया मतलब आप right hand portion को ले लिया right hand portion को हमने solve किया बिटा x की value at plus 1 by t है और y की value है बिटा at minus 1 by t LCM ले लिए बिटा t square plus 1 divided by t मतलब divided by t मतलब यह हो गया मेरा LCM and t square minus 1 by t दोनों LCM मेरा cancel हो गया बिटा तो x by y हमारा क्या हो गया बिटा that is finally अगर हम बात करें t square plus 1 upon t square minus 1 और equation 1 अगर आपने देखा होगा बिटा वहां पे भी t square plus 1 upon t square minus 1 था तो हम कहा सकते है from 1 and 2 dy by dx equals to x by y यह एक तरीके से repeat practice हो गया हम लोगों का इस टाप के questions थो हम लोग कर चुके थे एक तरीके से हम लोग की repeat practice हो गई अब हम लोग बात करते हैं मेन format यह अब अब चो next question हम लोग करेंगे बेटा वह पोड में आ चुका question है नहां से देखीगा question is if x equals to a theta plus sin theta y equals to a within bracket 1 minus cos theta then find d2y by dx2 at theta equals to pi by 2 मतलब d2y by dx2 निकालना है पहला question जो second order के तरफ हम जा रहे है बेटा वो भी parametric में first of all and second find the value of d2y by dx2 at any specific point वो specific point क्या है वो भी आप देख पारे पाई बाई 2 पाई बाई 2 means अगर डिग्री में बात करें तो 90 डिग्री रेडियन में पाई बाई 2 अब देखते हैं as as well पहले कितर सबसे पहले हम इसको पीकप करेंगे और फिर इसको किसी को भी पहले ले सकते कोई issue नहीं है किसार x को ही पहले ले रहे x is the function of theta तो जिसका function है उसी के form में differentiate होगा and dx by d theta a 1 plus cos theta इसको equation number 1 दे दिए y equals to a 1 minus cos theta differentiate with respect to theta clear है तो 1 का तो 0 हो जाएगा बेटा और cos theta का आप देखेंगे तो cos theta का हो जाता है minus sin theta cos theta का हो तो आप देख सकते हैं तो हमारे पास क्या value आजाएगी y equals to a I'm sorry not y that is dy by d theta तो dy by d theta की value जो हमारी रहेगी यहां पे हम note कर दे रहे बेटा dy by d theta equals to a और minus cos theta का क्या हो जाएगा बेटा cos theta का तो minus sin theta का 1 का 0 हो जाएगा तो minus minus plus हो जाएगा that is sin theta यह हो जाएगा मेरा dy by d theta ओके हमें रख रहे है कि एक page हम से मिस हो गया तो कोई issue नहीं है बेटा आप देख सकते हैं यहां पे dy by dx निकाला गया है dy by d theta upon dx by d theta देखिए उपर लिखिए a sin theta जो भी हमने लिखा था बेटा virtual screen पे that is a sin theta और dx by d theta a 1 plus cos theta अब a से यह cancel हो गया अब मेरा trigonometry वर्क करेगा बेटा हमने class 11 में भी बताया था trigonometry हम नहीं पढ़ाते थे हमारे जो alternate teacher है वो पढ़ाते थे आप लोगों को मगर हमने हमें सा trigonometry के pressure दिया और अभी आपको समझ मैंगा कि इसके reason क्या है obviously बेटा I am going to use half angle formula means sin theta means 2 sin theta by 2 cos theta by 2 and cos theta means 2 cos square theta by 2 minus 1 तो minus 1 plus 1 आप देख सकते है यहाँ पे cancel हो गया तो हमारे पास आया क्या that is 2 sin theta by 2 cos theta by 2 divided by 2 cos square theta by 2 यह खली हमने लिखा है 2 से 2 cancel हो गया और यह जो cos theta by 2 है उससे 1 cos theta by 2 cancel हो गया तो क्या हमारे पास आया हमारे पास आया sin theta by 2 by cos theta by 2 class 10 technometry बेटा sin by cos cos tan करते है आप देखिए हमने यहाँ पे 10 theta by 2 लिख दिया यह dy by dx है अगर query हमारी dy by dx होता तो यहाँ पे हमागे रूप चाते है clear but अब हम नया चीश सीखने वाले है तो dy by dx आपके सामनी यह आगया बिटा अब हमको निकालना है d2 by dx2 तो dx2 तो आप देख सकते है बिटा तो dy by dx तो आगया मेरा tan theta by 2 यहाँ पे आप देख सकते है dy by dx tan theta by 2 तो dx2 अगर चाहिए मतलब x के respect में तो आप देखी यहाँ पे हमने लिखा है differentiate with respect to x तो dy by dx2 tan का differentiation क्या होता है बिटा sec square theta by 2 और यह theta by 2 मेरे t के तरफ वर्क करेगा तो theta by 2 का 1 by 2 तो constant है बाहर आ गया और d theta by dx x जैसे t वाले में हमने आप लोग को सामझा जाता है dt by dx लेकर into करते है तो d theta by dx यह हमारा into होगा clear? आप देख सकते हैं आपके पास यहाँ पे d theta by dx into है अब d theta by dx की value कहां से आगी equation 1 देखी है थोड़ा सा अगर वीडियो को अगर rewind करेंगे हमने d theta by dx नहीं निकाला था हमने d x by d theta निकाला था बेटा तो उसका reverse कर दीजिए अगर y equals to x है तो कोई अगर 1 by y पूछे तो हम बोलतेंगे 1 by x है तो यहाँ पे हमने reverse कर दिया है that is d theta by dx की value 1 by a within bracket 1 plus cos theta और यहाँ पे देखी हमने लिखा भी है using 1 वहाँ पे आप देखीगा equation 1 हमने दिया है rewind करके जब आप देखेंगे आपको दिखाई देगा अब क्या करना है बटा सच पूछिये तो अब तो खाली values put करनी है because d2 by dx2 की value तो है बट हमको बोल दिया specific कर दिया इसको general नहीं किया specific मतलब जब हमे quantity दे दी जाती है तो उसको हम लोग specific करते है बटा clear है तो अब इस question को specific कर दिया है अब हम करेंगे क्या बटा हम जिस point पे हमको values निकालना है हमको निकालना है πाई बाई 2 पे पाई बाई 2 यह हमने कर रहे है question कर रहा है वहां पे हम ठीटा के जगा पाई बाई 2 but आप देख रहे हैं यहां पे पाई बाई 4 आपको देख रहा है reason है बटा say के square ठीटा बाई 2 है तो पाई बाई 2 और divided बाई 2 तो क्या हो जाएगा बटा पाई बाई 4 तो इसलिए यहां पे आपको πाई बाई 4 देख रहा है और जहां पे ठीटा है वहां पे आपको पाई बाई 2 ही दीखेगा बटा इसको धैन में रखीगा यहां पे confused मत हो जाएगा कहींपर पाई बाई 4 लिखें और कहींपर पाई बाई 2 clear है बटा तो चुकि ठीटा भाई 2 था तो πाई भाई 2 कनवर्ट होगे πाई भाई 4 होगया नॉर्मल मैथ्स का रूल बेटा यहां पर वर्क किया है तो हमारे पास आ गया सिक स्क्वेर भाई भाई 4 बेटा सिक भाई भाई 4 अगर डिग्री में बात करें तो 45 सेक 45 के वैयरू root 2 होती है सेक square तो root 2 का square clear और denominator में 2A denominator की बात करेंगे तो 2A 1 plus cos πi by 2 cos πi by 2 की value 0 होती है तो आप देख सकते 1 plus 0 तो root 2 का square तो 2 हो गया 2A by 2 by 2A root 2 का 2 हो गया और नीचे 2A in 1 that is 2A तो 2 से 2 cancel हो गया बैटा and the final output is 1 by A clear? समझ मैं आप लोग को तो क्या question था एक बार हम फिर से हम बता दे रहे बैटा देखे यहां से start किये थे x equals to something था y equals to something हमने किया क्या हमने dx by d theta निकाला है और dy by d theta निकाला है दोनों को हमने upon कर दिया upon करने से dy by dx हमारे पास आ गया अब देख सके dy by dx मेरा shot out होके यह आ गया ठेक उसके बाद क्या किया हमने हमने यह final dy by dx मेरा है बटा उसके बाद with respect to x again हमने differentiate किया यह देखे differentiate with respect to x क्यों? क्योंकि हमारी need थे d2y by dx2 question कि साब से ठेक यहां पर हमने differentiate किया और last of all difference होने के बाद ठीटा के जगर हमने pi by 2 रख दिया because as per the question तो pi by 2 रखने के बाद बटा हमने solve किया और जो final आया that is our output ठेक इसके बिहाब पर बटा आप लोग questions को और solve करियेगा और जो भी issues होंगे उमके उपर आपनों next time discuss करांगे